दोस्तों क्या आप जानते हो शिवजी का प्रमुख वस्त्रभ भस्म यानी राख है क्योंकि उनका पूरा शरीर भस्म से धाका रहता है शिवपुरान के अनुसार भस्म स्रिष्टी का सार है एक दिन संपूर्ण स्रिष्टी इसी राख के रूप में परिवर्तित हो जानी है ऐसा माना जाता है कि चारो युग, त्रेता युग, सत युग, द्वापर युग और कली युग के बाद इस स्रिष्टी का विनाश हो जाता है। और पुना स्रिष्टी की रचना ब्रमाजी द्वारा की जाती हैं, ये क्रिया अन्वरत चलती रहती है, इस स्रिष्टी के सार भास्म यानी राक को शिवजी सदैव धारंग किये रहते हैं, इसका यही अर्थ है कि एक दिन यह संपूर्ण स्रिष्टी शिवजी में विलीन हो जानी है, दोस्तों ऐसे ही आध्यात्मिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मिलते हैं अगले और एक वीडियो में और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में जरूर बताएं,